Hello student, welcome to NCERT classes by Rakesh Tembhare sir. आज हम बात करेंगे बच्चों क्लास ट्वेल्थ एनसीईआरटी मैथमेटिक्स के चैप्टर नंबर फाइव है ना, सांतत्य और अवकलनीयता के जो एक्सरसाइज है 5.2 उसके इंट्रोडक्शन की। ठीक है बच्चों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। बस आपसे एक ही बात कहना चाहूँगा मैं कि जो भी बच्चे चैनल पर नए जुड़े होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को इनेबल करें। ओके बच्चों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। देखिए आज हम बात करने वाले हैं इंट्रोडक्शन पर। ठीक है, किसके इंट्रोडक्शन की बात करने वाले हैं बच्चों हम यहाँ पर, तो हम यहाँ पर बात करेंगे कि किस प्रकार से अवकलनीयता को आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं, है ना, कि कोई भी फंक्शन कब डिफरेंशिएट होता है। ठीक, इस पर चर्चा करते हैं, है ना, कि अब किसी भी फंक्शन को अगर कोई फंक्शन दिया है हमारे पास तो उस फंक्शन को डिफरेंस यानी कि आप क्या कह सकते हैं, Continuity तो फाइंड कर चुके हैं। अब देखते हैं डिफरेंशिएबल कि किस प्रकार से कोई भी फंक्शन डिफरेंशिएट हो सकता है। क्लियर है? तो चलिए देखते हैं फर्स्ट टॉपिक या फर्स्ट टाइप, इसको फर्स्ट टाइप में समझते हैं कि क्या चीज़ हो सकती है। तो ध्यान से देखिएगा, अगर मान के चलिए हमारे पास कोई फंक्शन है, बात समझ लीजिए क्या है कि हमारे पास कोई फंक्शन f है, ओके, और वह फंक्शन क्या है, अगर वो फंक्शन है वो किस पर डिफरेंशिएट होगा, तो कोई भी, यानी अगर मान के चलिए उसके डोमेन में कोई पॉइंट सी है, ठीक है, अगर उसके डोमेन का कोई पॉइंट क्या है, सी है, डोमेन है ना, डोमेन का मतलब समझते हो कि नहीं, प्रांत में, ओके, उस फंक्शन के डोमेन, डोमेन का कोई भी हमारे पास जो एलिमेंट है वो सी है, तब उस पर हमको डिफरेंशिएट करना होता है। तो उसका जो फार्मूला होता है बच्चों, वो फार्मूला होता है f dash c, f dash c is equal to, is equal to f x, या लिमिट अब पहले लगा लीजिएगा, यहाँ पर सीधे ऐसे नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे, लिमिट, लिमिट लेकर के चलना है अपने को, तो ये हो जाएगा आपका f dash c is equal to, अगर आप देखेंगे तो is equal to limit of, है ना, limit x tends to c, x tends to c and f x minus f c upon x minus c, okay. And अब ये, ये लिमिट यानी कि यहाँ पर एंड ये जो x tends to सी है वो एग्जिस्ट भी करनी चाहिए, फंक्शन में क्या करनी चाहिए, एग्जिस्ट करनी चाहिए, ओके। तो ये क्या होता है कि हमारे पास कोई फंक्शन f है और उसका डोमेन का कोई पॉइंट c होता है या डोमेन में कोई पॉइंट c होता है, तब f dash c is equal to limit x dash c f x minus f c upon x minus c होता है। क्लियर हो गई बात, चले आगे। अब ध्यान से देखिएगा, अब हमको ये समझना है कि यह डेरिवेटिव कब होगा, है या डिफरेंशिएट कब होगा। तो एक बात समझना है आपको कि यहाँ पर left hand side equal to right hand side होनी चाहिए, या left hand derivative is equal to right hand derivative होनी चाहिए। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। तो left hand derivative is equal to right hand derivative कैसे होगा, इसको हम समझते हैं। तो ध्यान से देखिएगा, अगर मैं बात करना चाहूँ लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की, तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव होगा क्या? तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का मतलब आपको पता है कि ये लिमिट अगर मैंने कहा x tends to c negative, हम लेफ्ट हैंड साइड लेते थे कि नहीं, तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव लेके चल रहे तो नेगेटिव लेके चलेंगे, और यहाँ पर क्या होगा, फंक्शन एफ एक्स होगा। फंक्शन क्या हो जाएगा आपके पास, एफ एक्स होगा। या आप ये कह सकते हो कि लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव अगर आप रिप्रेजेंट कर रहे, कर रहे हो तो आप इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि limit x tends to c negative f x minus f c upon क्या होगा, एक्स माइनस सी। अब देखिए जब limit x tends to c negative है तो आप इस फंक्शन को ऐसा बोल सकते हैं कि लिमिट ये जब, अ, क्या होगा, x tends to c negative था तो अब यहाँ h tends to zero लेके चलेंगे, x tends to zero, और ये हो जाएगा आपका एफ, और यहाँ पर x की जगह क्या रखेंगे, c minus H, okay, और ये होगा माइनस एफ सी अपॉन ये हो जाएगा c minus H और ये minus c, this equal to आप लिखेंगे limit h tends to zero and f c minus h minus f x upon, देखो c से c cancel, so minus h, okay. And अब राइट हैंड डेरिवेटिव देख ले, राइट हैंड डेरिवेटिव क्या होगा, ये होगा limit x tends to c positive. अगर जो ये लिमिट कैसे हम लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव निकाल रहे हैं, इससे पहले बेटा आप देख लीजिएगा, इसके पहले यानी कि 5.1 की इंट्रोडक्शन और 5.1 को देख लीजिए, आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब ये हो जाएगा f x, f x plus f c upon x minus c, this equal to limit h tends to zero, ठीक है, एच टेंड्स टू जीरो होगा और ये होगा एफ। अब सी प्लस एच है तो यानी सी प्लस था तो c plus h minus f c upon क्या होगा c plus h minus c, c से c cancel, okay, this equal to limit h tends to zero and f c plus h, और यहाँ क्या होगा माइनस, है ना, माइनस, सॉरी यहाँ पर क्या प्लस लिख दिया क्या हमने, नहीं ये भी क्या होगा माइनस होगा, ठीक है, याद रखना ये क्या होगा आपका माइनस होने वाला है, ठीक, ये माइनस रहेगा आपका, क्लियर है। चलिए बढ़ते हैं आगे, तो क्या होगा ये एफ एक्स होगा अपॉन ये हो जाएगा, देखो सी से सी कैंसिल आउट हो गया था तो एच, ठीक है। तो अब देखिए कोई भी फंक्शन को, यानी कोई भी फंक्शन, अब क्या कहेंगे हम कि अगर ये फंक्शन कैसा है या कोई फंक्शन अगर डेरिवेटिव कब होगा, जब उसका क्या होगा left hand derivative is equal to right hand derivative होना चाहिए। क्लियर है बच्चों, क्लियर है, यहां तक समझ में आ गई, ये बात समझ में आ गई। चलिए बड़े आगे चले। अब देखिए कि मैं बताता हूं कि left hand derivative is equal to right hand derivative कैसे होगा। तो आपको एक बात याद रखनी है, आप इस बात को ऐसा भी कह सकते हो कि limit X tends to c negative f x minus क्या होगा एफ सी अपॉन क्या होगा x minus c is equal to limit x tends to c positive f x minus f c upon x minus c. Okay, clear है? मतलब कि left hand derivative is equal to right hand derivative होना चाहिए। ठीक, चलिए हम इसको एक कर्व के हिसाब से देख लेते हैं कि कर्व के हिसाब से इसकी यानी कि जो मीनिंग क्या हो सकती है डेरिवेटिव की, है ना, इसकी परिभाषा क्या हो सकती है, तो उसको समझाना चाहूंगा। अब देखिए यहाँ पर हम किसी कर्व को रिप्रेजेंट करेंगे और कर्व को रिप्रेजेंट करने का जो तरीका होगा वो क्या हो सकता है, ध्यान से देखिएगा, एक एक पॉइंट को समझने की कोशिश करते हैं हम यहाँ पर। चलिए, this is a curve. Okay, अब हमने कहा कि सपोज ये, ये हमारी हो गई एक वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस हो गई। ठीक, अब यहाँ पर हम चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट लेकर के। मैंने कहा मेरे पास यहाँ पर कोई पॉइंट सी है, तो ये पॉइंट यहाँ पर बिलोंग करेगा, ठीक है, सी। अब देखेंगे यहाँ पर है x plus यानी कि c plus h है ये पॉइंट, तो c plus h यहाँ पर होगा, ये हो जाएगा। देखो ये पॉइंट क्या हो गया, c हो गया, x के लिए तो c हुआ, तो y के लिए क्या होगा, एफ सी होगा। क्लियर हो गया। लेकिन जब यहाँ पर ये x के लिए c plus h है तो यहाँ पर क्या होगा, c plus h comma function c plus h होगा। ठीक, अब देखिए, अब यहाँ लेता हूं मैं एक पॉइंट, मिनिमम पॉइंट है ना, less than point c minus h. तो आप यहाँ बताएंगे कि यहाँ पर जो पॉइंट है वो क्या है, c minus h, और ये हो जाएगा फंक्शन, ये हो जाएगा c minus h. Okay, ठीक, अब ये तीन पॉइंट हो गए। अगर मैंने कहा इस पॉइंट को बोला P है, इस पॉइंट का नाम लिया A है, इस पॉइंट का नाम लिया B है, तब आप देखेंगे कि यहाँ पर अगर मैं A से P का अगर स्लोप देखूं, है ना, A से P का अगर मैं स्लोप देखूं तो ये होगा, B से C का जो स्लोप देखूं तो ये होगा। ध्यान से देख रही है आपको एक एक बात है। तो मैं क्या कह रहा हूं, तो मैं क्या एक बात कह सकता हूं कि स्लोप ऑफ एपी, है ना, ये स्लोप का मतलब क्या होता है, ढाल, ढाल की बात कर रहे हैं, प्रवणता की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि, अ, कॉर्ड का, या फिर हम कह सकते हैं एपी जो कॉर्ड है उसका स्लोप देखेंगे तो क्या हो जाएगा, कॉर्ड मतलब वक्र, है ना, इस वक्र का हम देख सकते हैं स्लोप। स्लोप क्या होगा, तो देखो, या हम यहाँ पर क्या बोल रहे वाले हैं, स्लोप की बात करने वाले हैं, तो, तो देख लो स्लोप किसकी देख रहे हैं, एपी का, ठीक है। तो स्लोप देखेंगे तो ध्यान से देखिएगा बच्चों, इसमें क्या लिखेंगे, स्लोप की अगर बात करूंगा मैं तो ये हो जाएगा F C minus H minus क्या होगा, एफ सी, एफ सी।
अपॉन ये होगा एफ, सॉरी अब ये एफ तो होगा नहीं, ठीक है, यहाँ ध्यान से देखिएगा एक एक बातों को, ठीक है। चलिए देखो हमने क्या बोला, F C minus H minus F C, और ये हो जाएगा C minus H, C minus H minus C, C से सी कैंसिल, तो ये हो गया, फिर नेगेटिव आ गया। उसके बाद अगर slope of A, slope of क्या देखोगे आप, अब देखोगे तो बी, बी पी देख लेना, बी पी का स्लोप देखोगे, बी पी का जो स्लोप होता है वो क्या होगा, ये हो जाएगा F C plus H, F C plus H minus F C upon ये हो जाएगा C plus H minus C, C से सी कैंसिल प्लस एच रह गया। अब ध्यान से देखो तो ये मीनिंग क्या हो गई कि एपी का जो स्लोप होगा, एपी का जो स्लोप होगा इज इक्वल टू बीपी का स्लोप होना चाहिए, दोनों का स्लोप होना चाहिए। अब इसके स्लोप को बराबर होने के लिए आपको पता है कि यहाँ जो एच टेंडेस टू जीरो होता है, एच टेंडेस टू जीरो यानी एच जीरो की ओर कैसी है, अग्रसर है। इसका मतलब ये वैल्यू ए बी यहाँ ना होते हुए एकदम पास में होगा यहाँ पर, और ए इधर दूर ना होते यहाँ पास में हो जाएगा। तो ध्यान से देखो दोनों का एक, ये दोनों का स्लोप एक ही हो जाएगा और ये इसी पॉइंट से गुजर जाएगा, इसी पॉइंट से गुजर जाएगा। अरे ये बात कह रहा हूँ ना, ध्यान से देखिएगा इस बात को। तो मैंने कहा कि अगर आप इस बात को रिप्रेजेंट कर रहे हो तो मैंने कहा ये पॉइंट ये है, तो इससे एक ही, इसी से तो स्लोप जा रहा है, मतलब दोनों पॉइंट का स्लोप एक ही हो जाएगा। और जब दोनों पॉइंट का यानी कि दोनों बिंदुओं का स्लोप एक ही है तो फंक्शन क्या हो जाएगा, डेरिवेटिव हो जाएगा। क्लियर है बच्चों, ये बात आपको ऐसी समझनी होगी। क्लियर है, यहाँ तक बातें समझ में आ गई, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखते हैं, हम आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, और इसकी एक छोटा सा थ्योरम दिया गया है, है ना, वो थ्योरम क्या है उस पर हम थोड़ा सा चर्चा करते हैं। तो एक सेकेंड रुक जाइए बच्चों, मैं थोड़ा सा उसका थ्योरम निकाल लेते हैं। थ्योरम एक्चुअल में मुझे याद नहीं है अभी, है ना, तो थ्योरम देख लेते हैं क्या है, और थ्योरम देखते हैं, आ, मतलब कि क्या दिया गया है, एक सेकेंड रुकिएगा। चलिए ये दिया है थ्योरम आपका प्रमेय, है ना, जो प्रमेय है वो देख लेते हैं। चलिए देखो प्रमेय तीन दिया होगा आपके इसमें, अगर आप अपनी बुक में देखेंगे तो प्रमेय तीन दिया है। प्रमेय तीन क्या दिया गया है, यदि फलन किसी बिंदु, यदि फलन किसी बिंदु, किसी बिंदु सी, है ना, किसी बिंदु सी पर अवकलनीय, पर अवकलनीय, अवकलनीय है तो, है तो उस बिंदु यानी तो उस बिंदु पर, बिंदु पर वह संतत भी है, भी है। अब बात समझो क्या कहते हैं, यदि फलन किसी बिंदु पर सी पर अवकलनीय है तो उस बिंदु पर वह संतत भी है।
अब इस बात को समझना है बच्चों कि इस बात को आप कैसे हल कर सकते हैं या इस बात को कैसे देख सकते हैं। क्लियर है? अभी इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, बहुत ही ईजी है, इसको समझना है, मैं आपको बता रहा हूँ एक एक कंडीशन को। तब यहाँ पर आप कह सकते हैं कि लिमिट, अब यहाँ पर आप क्या कह सकते हैं, ध्यान से देखिएगा। तो मैं यहाँ पर बताता हूँ कि आपने ये बात देखा है कि limit x tends to c और फंक्शन क्या था, एफ एक्स है ना, यही था f x minus f c, अरे यही फंक्शन है देख लो, अपॉन में क्या होगा x minus c is equal to is equal to f dash c होता है, yes no, f dash c होता है। अब मैंने क्या कहा कि अगर मैं कोई फंक्शन ले रहा हूं, मैंने बोला कि ये एफ एक्स है, f x minus f c is equal to, मैंने कहा इस फंक्शन में आ, क्या कर रहा हूं, मैं इसको ऐसा लिख रहा हूं, देखो f x minus f c upon में x minus c into x minus c write कर सकता हूं, यानी अंश और हर में हमने क्या किया, एक्स माइनस सी और एक्स माइनस सी का मल्टीप्लाई किया। ओके, अब हम क्या बात कहेंगे कि अगर एक्स माइनस सी है तो मैं क्या दोनों पक्षों में लिमिट अप्लाई कर सकता हूं। तो यहाँ करते हैं लिमिट, है ना, लिमिट लगाते हैं तो लिमिट ये एक्स टेंडेस टू क्या हो जाएगा, सी होगा। तब आप देखेंगे ये हो जाएगा एफ एक्स माइनस ये होगा, देखेंगे तो ये हो जाएगा f c. Okay, this equal to जब लिमिट लगाएंगे तो limit x tends to c और ये हो जाएगा आपका function f x minus f c upon में एक्स माइनस सी। अब ये एक फंक्शन हो गया, यहाँ पर भी लेंगे लिमिट और ये हो जाएगा एक्स टेंडेस टू सी और ये फंक्शन है एक्स माइनस सी। अब ध्यान से देखिए, इसको लिमिट अलग अलग कर सकते हैं, इसको लिखेंगे limit x tends to c f x minus limit x tends to c और ये होगा f c. Okay, this equal to, अब जब इस कंडीशन को ध्यान से देखिएगा, अब इस कंडीशन को ध्यान से देखिए, अब मैं इसकी बात देखो, ये बात किसके बराबर है, इसके बराबर है, इसका मतलब इसकी वैल्यू एफ डैश सी हो सकता है, चलो रखेंगे। और देखो अगर ये limit x tends to c यानी एक्स की वैल्यू सी रखेंगे आप तो सी माइनस सी जीरो, मतलब इसकी वैल्यू हो गई जीरो। क्लियर है? तो आप ये क्या कहेंगे कि limit x tends to c f x minus limit x tends to c f c is equal to, इसका मल्टीप्लाई करूंगा पूरा जीरो होगा। जब यहाँ लिमिट अप्लाई करोगे, है ना, लिमिट अप्लाई करोगे तो इस कंडीशन को मैं ऐसा लिखते ऐसा लिख दूं, देखिएगा ऐसा लिखते इसको ऐसा लिख देते हैं, देखिएगा ध्यान से, इसको हम ऐसा लिख सकते थे अगर ज्यादा स्टेप ना बढ़ाए तो क्या लिख सकते हैं इस वैल्यू को बेटा कि जैसे लिमिट अप्लाई करेंगे तो x के जगह c ही तो रखोगे, और c, भैया x के जगह c मतलब c के जगह c ही तो है, तो क्या मैं इस फंक्शन को एफ एक्स कह सकता हूँ, सॉरी एफ सी कह सकता हूँ। क्या कह सकते हैं इसको, एफ सी कह सकते हैं। अब एफ सी का इधर ट्रांसफर करेंगे तो हो जाएगा limit x tends to c f x is equal to f c. इसका मतलब ये है कि अगर आप किसी भी फंक्शन को, फंक्शन एफ एक्स को x tends to सी पर हल करते हैं तो एफ सी होता है। मतलब आप ये कह सकते हो कि यदि फलन किसी बिंदु सी पर अवकलनीय है तो वह बिंदु यानी वह तो वह या तो उस बिंदु पर वह कैसा है, संतत भी होगा। क्लियर है बच्चों? एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, हाँ ठीक, संतत भी होगा। क्लियर है? यहां तक बात समझ में आ गई? किसी को कहीं कंफ्यूजन है? नहीं है, ठीक है। तो मजा आ रहा है क्वेश्चन को पढ़ने में, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलो मैं फंक्शन के अंतर्गत बताता हूं कि आपको यह क्या हो सकता है कि डिफरेंशिएबल है या नहीं है, डिफरेंशिएबल है या नहीं है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। एक फंक्शन के तरीके से देख सकते हैं, या हम कह सकते हैं बेटा एक एग्जाम्पल के तरीके से देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, मेरा तो मानना है। अब आपका मानना क्या है ये आप देखें, ठीक है। मैं तो आपको बता दे रहा हूं कि इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। वैसे एक बात मुझे याद आ रही है कि मुझे एक बात और बता देनी चाहिए आपको, तो चलिए मैं इसी स्लाइड पर लेके चल रहा हूं आपको कि कैसे इसको बात कर सकते हैं। देखिए एक बात बता रहा हूं, यहाँ पर ध्यान रखना, मैं तीन बातें बता रहा हूँ, ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो सकती है, हो सकती है नहीं, ये तो होगी होगी। क्या देखेंगे, यदि कोई फलन है ना, मैं इस बात को यहाँ लिख रहा हूं कि यदि कोई फलन, कोई फलन एफ एक्स, कोई फलन f x x is equal to a पर अवकलनीय है, पर अवकलनीय है, अवकलनीय है, ए बोलो या सी बोलो कोई दिक्कत नहीं, सी भी बोल सकते हैं, सीधा भी पढ़ रहे थे सी भी लिख लेते हैं, है, तो वह उस बिंदु पर, तो वह उस बिंदु पर संतत होगा, ठीक है। दूसरा, अब उसके बाद देखते हैं कि यदि फलन, यदि फलन f x x is equal to c पर संतत है, संतत है, तो आवश्यक नहीं है कि, आवश्यक नहीं है कि वह अवकलनीय हो, अवकलनीय हो, ठीक। लेकिन थर्ड बात आपको याद रखनी है, यदि कोई फलन संतत नहीं है, यदि कोई फलन, यदि कोई फलन किसी बिंदु पर, किसी बिंदु पर संतत नहीं है, तो वह उस बिंदु पर, उस बिंदु पर अवकलनीय भी नहीं है। याद रखना, देखो कोई फलन अगर f x is equal to f, f x, x is equal to c पर अवकलनीय है तो वह उस बिंदु पर संतत भी है। अगर अवकलनीय है तो संतत है, लेकिन अगर संतत है तो अवकलनीय हो जरूरी नहीं है, और अगर वह संतत नहीं है तो वह अवकलनीय भी नहीं होगा। इस बात को आप अपने दिमाग में रख ले भर के, ठीक है। यहाँ तक बात क्लियर हो गई, यहाँ तक बात क्लियर हो गई, कोई प्रॉब्लम किसी को नहीं होनी चाहिए, मेरा तो मानना ये है। अगर यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम होती है इतने से सरल से बात में, तो फिर तो भैया आपको दिक्कत ही दिक्कत होगी, फिर इसमें मैं भी कुछ नहीं कर सकता और कोई कुछ नहीं कर सकता है, ठीक है। चलिए एक एग्जाम्पल लेके चलता हूँ और मैं बताता हूँ कि अवकलनीयता की किस प्रकार से आप अवकलनीय इसको सिद्ध कर सकते हैं। तो ध्यान से देखिएगा, मैं मान लेता हूँ मेरे पास कोई फंक्शन एफ एक्स है, f x is equal to modulus x, f x is equal to modulus x. क्या इस फंक्शन को आप ऐसे लिख सकते हैं बेटा, ये एक्स लिख सकते हो या माइनस एक्स, है ना, इसको बोल रहा हूं मैं माइनस एक्स है, और दूसरा मेरे पास क्या है, प्लस एक्स है, ये प्लस एक्स है, ठीक। एक सेकेंड रुकिएगा, ये क्या है हमारे पास, प्लस एक्स है, ओके। अब ध्यान से देखिए, अब ये माइनस एक्स है तो यहां पर क्या होगा, यदि एक्स, अब एक्स कैसा होगा, एक्स छोटा होगा हमेशा, एक्स छोटा होगा हमेशा किससे, जीरो से, और ये यदि एक्स कब बड़ा होगा हमेशा जीरो से, ये बात होगी, या बराबर होगा, बराबर बड़ा भी होना चाहिए और बराबर भी होना चाहिए। अब ध्यान से देखो, तो फंक्शन को इस प्रकार से मैंने प्रीवियस एक्सरसाइज में सिखाया था और इसमें भी सिखा रहा हूँ, दोनों चीज इक्वल होगी। अब ध्यान से देखिएगा, अब मैं अगर इस फंक्शन को लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव देखूं, इस फंक्शन का लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव देखूं तो क्या होगा, तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का मतलब होगा लिमिट एक्स टेंडेस टू, अब सी नेगेटिव का मतलब होता है ओ नेगेटिव लेके चले हम, ए, यानी कि जीरो नेगेटिव, क्योंकि यहाँ पर जीरो पर देखना है मुझे, कितना होगा, अब ये इसको समझेंगे आप तो ये हो जाएगा f x minus f zero upon ये होगा x minus zero, this equal to, अब ध्यान से देखो लिमिट चेंज कर दे, limit h tends to zero, ये होगा एफ जहां पर एक्स है वहां पर जीरो माइनस एच, और ये होगा माइनस, ये होगा f zero upon f zero upon क्या होगा zero minus h minus zero, this equal to, अब ध्यान से देखिए, अब जहां पर फंक्शन, अब ध्यान से देखो कि जीरो से छोटा है, मतलब ये वाला फंक्शन लेके चलूंगा मैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ध्यान से देख लीजिए। अब देखो माइनस एफ जीरो, अगर मैं एफ जीरो की वैल्यू की भी बात करूं या अगर सिंपल सी हम बात देखें, बहुत ही ध्यान से समझना बच्चों इस बात को, मैं बता क्या रहा हूं, पढ़ा क्या रहा हूं, यहां पर किसी को भी कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए, ठीक। अब ध्यान से देखिए कि अगर मैंने इस, मैं इस बात को लिखूं कि लिमिट ये h tends to zero है और मैं कहता हूं कि इस फंक्शन को हम इसको ऐसे बोल सकते हैं, देखो जहां पर x minus zero मतलब ये वाला फंक्शन लेके चलेंगे तो क्या होगा, ये होगा आपका x जहां वहां पर जीरो माइनस एच ले लूं और ये माइनस, अब देखो ये माइनस, अब ध्यान से देखो इतनी बात समझ में आ गई। और एफ जीरो, अगर कोई भी फंक्शन जीरो है तो भैया जीरो आएगा, ध्यान से समझो, अगर फंक्शन जीरो है तो मैं ये बात कहना चाहूंगा कि वो जीरो होगा यार, कोई किसी को प्रॉब्लम नहीं है। तो ये जीरो हो गया माइनस, है ना, ये जीरो हो गया अपॉन में। अब इस बात को क्या कहेंगे कि क्या होने वाला है, zero minus h, zero minus h minus zero, मतलब ये माइनस एच होगा। जब इसको सॉल्व करोगे तो ये क्या आएगा, अब ये हो जाएगा आपका limit h tends to zero, zero minus a, देखो जीरो का अगर मल्टीप्लाई करूंगा तो ये एच होगा अपॉन ये माइनस एच होगा, कैंसल आउट तो is equal to minus one, ठीक है जी। लेकिन अगर इसका राइट हैंड डेरिवेटिव रिप्रेजेंट करें तो limit x tends to zero positive f x minus f zero upon क्या होगा, एफ जीरो अपॉन में एक्स माइनस जीरो, देखो एक्स माइनस जीरो मतलब ये एक्स माइनस जीरो होगा, is equal to limit h tends to zero, यहाँ पर function zero plus h minus f zero upon में ये होगा zero plus h minus zero, this equal to, अब सीधे लिखो, सीधे लिख दूं, अब यहाँ पर जीरो प्लस एच मतलब ये वाली कंडीशन जीरो प्लस एच आएगा, अब जीरो प्लस एच होगा तब आप ध्यान से देखेंगे इस कंडीशन को कि किस प्रकार से हल कर सकते हैं, ठीक है। तब देखिए हम अगर बात करते हैं तो जीरो प्लस एच कहते हैं, तो ध्यान से देखिएगा आप इसको कैसे लिखना है, ये लिखेंगे limit h tends to zero, h tends to क्या होगा, जीरो होगा, और यहाँ पर आप रिप्रेजेंट करेंगे जहां पर फंक्शन जीरो से बड़ा है, मतलब ये वाला फंक्शन है, ये होगा जीरो प्लस एच और ये होगा माइनस जीरो अपॉन में एच, ठीक है, जीरो से जीरो हट गया एच। लिमिट अप्लाई मत करो अभी, तो सीधे ऐसा लिखो limit h tends to zero और ये हो जाएगा h upon h, cancel out करूंगा तो वन, और limit h tends to zero भी अप्लाई करेंगे तो वन आएगा। क्या यहाँ पर left hand derivative is equal to right hand derivative हुआ? Not equal to. इसका मतलब दिया गया फंक्शन हमारे पास डिफरेंशिएट नहीं हो सकता, ठीक है, यानी अवकलनीय फलन नहीं है। क्लियर है बच्चों? चलो बढ़े इसके अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, या आप कह सकते हैं इसमें एग्जांपल्स दिए कुछ, उन एग्जांपल्स को देख लेते हैं। क्लियर है? यहां तक बात समझ में आई मेरी मेरी बात समझ में आई सभी को?
ठीक है, चलिए तो इसके एग्जाम्पल्स पर चलते हैं। वैसे तो एग्जाम्पल्स पढ़ाने से पहले मैं कुछ और बातें आपको बताना चाहूंगा। अब देखो एग्जाम्पल्स तो हो गया, ये मान के चलिए ये कंडीशन हो गई, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं। ठीक है, अब ये एग्जाम्पल तो हो चुका है। अब अगर हम देखें इसको, एक सेकेंड, चलिए ठीक, अब यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको क्लीन कर लेते हैं, ये क्लीन हो गया, ओके। चलिए अब ध्यान से देखिएगा, अगर हम इसमें देखें तो कुछ फार्मूले होते हैं, क्या होंगे? कुछ फार्मूले होंगे, और वो फार्मूले क्या होने वाले हैं उस पर हम चर्चा करते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए अब कुछ फार्मूले लेके चल रहा हूं, उन फार्मूलों को आप याद करेंगे। देखो अवकलनीयता के लिए कुछ फार्मूले हैं, जैसे मान के चलिए यहाँ पर फर्स्ट फार्मूला ले रहा हूं मैं। जो फर्स्ट फार्मूला होता है कि d by D x, अगर x raise to the power n है तो is equal to ये n सामने आ जाता है और x raise to the power n minus one होता है। क्लियर है, ये फर्स्ट फार्मूला। अगर सेकंड फार्मूला देखेंगे तो d by D x होता है, है ना, d by D x, और ये हो जाएगा x raise to the power n है, तब कितना होगा, n x raise to the power n minus one होगा। लेकिन अगर मैं यहां पर बढ़ता हूं कि अगर मेरे पास कोई चर राशि है तब इसका वैल्यू जीरो हो जाता है, तब इसकी वैल्यू क्या हो जाती है बेटा, जीरो हो जाती है। ठीक है, ऐसे याद करते चलो। अगर तीसरा फार्मूला देखें कि d by D x है और मैंने कहा कि यहाँ पर हमारे पास दिया e raise to the power x, तो इसकी भी value e raise to the power x होती है। अगर चौथी बात करें d by D x है और हमारे पास d by D x देने के साथ साथ अगर हमें क्या कहता है यहाँ पर लॉग, यहाँ पर x है, यहाँ पर बेस में e होता है हमेशा याद रखना, तो इसकी वैल्यू वन अपॉन एक्स होती है। अगर मैं फिफ्थ फार्मूले की बात करूं, अगर मैं फिफ्थ फार्मूले की बात करूं यहाँ पर, तो याद रखिएगा कि अगर d by D x है हमारे पास कोई फंक्शन, तब हम क्या करेंगे d by D x, और यहाँ पर कोई फंक्शन हमारे पास जैसे लॉग, अब यहाँ पर दिया हमारे पास लॉग x दिया है लेकिन बेस में a दिया है, e नहीं दिया, तब इसका वैल्यू होता है वन अपॉन एक्स लॉग और ये हो जाएगा e और ये बेस में a। Clear हो गया। अगर छठवें क्वेश्चन की ओर चले, अब ए सॉरी छठवें फार्मूले की ओर चले, यहां तक ये फार्मूले समझ में आ गए। नेक्स्ट लिखते चलिएगा साथ में बच्चों, ये आपको बहुत हेल्प करने वाले प्रश्नावली में। ठीक है, चलो छठवां अगर फार्मूला देखेंगे आप तो यहाँ पर छठवां फार्मूला होगा आपका d by D x. अब मैं आपको सॉरी ट्रिग्नोमेट्री के बता दूं, चलो साइन x, अगर साइन x है तो इसका कॉस x होता है। सातवां d by D x, अगर कॉस x है तो ये बेटा माइनस साइन x होता है। आठवां d by D x है और मैंने कहा sine x cos x, sine x भी हो गया कॉस एक्स भी हो गया, अब टेन एक्स ले लें। अगर टेन एक्स कोई फंक्शन है तो टेन एक्स का होता है सेक स्क्वायर एक्स, याद रखिएगा।
अगर नौवा फार्मूला देखें d by d x, tan x के बाद हम ले लें यहाँ पर cot x, cot x, cot x का अगर फार्मूला देखेंगे तो माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स होता है। आगे बढ़ते हैं दसवें फार्मूले की ओर, तो d by d x, अगर यहाँ पर बेटा कॉसेक दे दिया है, कॉसेक स्क्वायर या सॉरी कॉसेक स्क्वायर नहीं देगा, कॉस ओनली कॉसेक एक्स देगा, ठीक है, कॉसेक एक्स, अगर ये कॉसेक एक्स है, अगर आप देखेंगे कॉसेक एक्स है तो इसका होता है minus cosec x into cot x. Okay, अब आगे बढ़ते हैं ग्यारहवें फार्मूले की ओर, तो d by D x, अगर सेक एक्स है तो सेक एक्स का फार्मूला होता है बेटा sec x into tan x. Clear है बच्चों, यहां तक हो गए। तो ये सेक एक्स साइन का भी हो गया, कॉस का, टेन का, कॉट का, सेक का और कॉसेक का। क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया ट्रिग्नोमेट्री फार्मूले। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट फार्मूलों की ओर, तो इसके नेक्स्ट फार्मूले होंगे बच्चों, देखिए ट्वेल्व, ट्वेल्व फार्मूला होगा, वो होगा आप इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का ले ले, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का, तो होगा d by D x, यदि साइन इनवर्स एक्स है तो इसका वैल्यू होता है बेटा one upon under root of one minus x square. तेरहवा अगर हम देखें कि d by D x है और यहाँ पर कॉस इनवर्स एक्स है, तो जो कॉस इनवर्स एक्स का जो वैल्यू होता है बेटा वो होता है minus one upon under root one minus x square. उसके बाद आप देखते हैं चौदहवा formula d by d x, यहाँ पर देखेंगे d by D x, मैंने कहा कि ये टेन इनवर्स एक्स है, टेन इनवर्स एक्स है, तो टेन इनवर्स एक्स का अगर आप देखते हैं तो ये होता है one upon one plus x square. अगर मैं बात करूं पंद्रहवें फार्मूले की तो d by D x, अब मैं यहाँ कहते हैं कि कॉट इनवर्स एक्स होना चाहिए, तो कॉट इनवर्स एक्स का one minus one plus x square होता है। सोलवा अगर हम देखें d by D x और यहाँ पर देखते हैं सेक इनवर्स एक्स, तो सेक इनवर्स जो एक्स है इसके अगर वैल्यू की बात करेंगे बेटा तो ये होती है one upon x under root of x square minus one. Okay, लेकिन अगर मैं सत्रहवा देखूं d by D x और यहाँ लिखते हैं कॉसेक इनवर्स एक्स, इसकी वैल्यू होती है बेटा minus one upon x under root of x square minus one. Clear है, यहाँ तक बात समझ में आ गई। देखो ये आसानी से याद हो जाएंगे। देखो साइन है तो कॉस, कॉस है तो माइनस साइन। याद, यह देखो याद रखने का तरीका बताता हूँ। देखो जो सी से शुरू हो रहे हैं उसमें इसका जो आंसर आ रहा है नेगेटिव, ये भी सी से शुरू हो रहा है नेगेटिव, सी से शुरू हो रहा है नेगेटिव, याद रखना है नेगेटिव कब आ रहा है सी से शुरू होने के लिए। यहाँ पर देखिए साइन कॉस साइन है तो उसका कॉस का भी सेम होगा लेकिन ये माइनस में होगा। टेन जैसा है कॉट का भी वैसा है बट नेगेटिव होगा, सेक जैसा है कॉसेक वैसा होगा बट नेगेटिव होगा। यहाँ तक बात समझ में आ गई।
चलिए अब मैं जो बात कर रहा हूं बच्चों वो ऐसे फार्मूलों की बात कर रहा हूं जिसको आपको अच्छे से समझना पड़ेगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। जैसे अगर मैं बात करूं, जैसे अगर मैं बात करूं यहाँ पर कुछ अलग से फार्मूलों की, तो मैं कह सकता हूं नेक्स्ट फार्मूला जो होगा अठारहवां, वो कैसे राइट कर सकते हैं। तो अठारहवें फार्मूले में ध्यान से देखिएगा बच्चों, मैं कहूंगा कि अगर कोई दो फंक्शन है मेरे पास, जैसे मैंने कहा d by D x है, d by d x into u plus r minus v है। अगर दो फंक्शंस है मेरे पास, या तो धन में है या तो ऋण में है, तब आप क्या लिखेंगे कि पहले फलन यानी d by D x पहले फलन का अवकल गुणांक अगर धन है तो धन, ऋण है तो ऋण, d by d x into v, यानी पहले फलन का अवकल गुणांक धन है तो धन, ऋण है तो ऋण, दूसरे फलन का अवकल गुणांक। ठीक है। दूसरी बात, अगर मैंने कहा कि अगर यही फंक्शन, यही फंक्शन जैसे d by D x है और मैंने कहा कि ये u into we यानी कि गुना में है, तो अब इसको कैसे हल करेंगे कि यहाँ पर पहले फलन यानी किसी भी एक फलन को छोड़ो, मैंने बोला पहले फलन को छोड़ दिया d by D x, उसके बाद मैंने कहा दूसरे फलन का अवकल गुणांक ऋण, सॉरी धन, गुना है तो धन, फिर देखो जिसका अवकल गुणांक हो चुका है उसको छोड़ दो और जिसका अवकल गुणांक नहीं हुआ था उसको अवकल गुणांक ज्ञात करो, यानी एक को छोड़ो दूसरे का अवकल गुणांक, दूसरे को छोड़ो पहले का अवकल गुणांक। बात समझ में आ गई। बीसवा और ये बहुत ही अच्छा है, उसको देख लेते हैं कैसे होगा। मैंने कहा अगर मेरे पास कोई फलन भाग में है d by D x, अगर मैंने कहा u upon we, तो आप इसको कैसे हल करेंगे? तो इसमें याद रखना बेटा, हमेशा दूसरे फलन को छोड़ेंगे, पहले v को छोड़ा d by d x u minus, भाग है तो मैंने देखो भाग ऋण जैसे दिखता है ऋण, गुना, गुना आपको धन जैसे दिखता है इसलिए धन। अब देखो u का हमने ज्ञात कर चुका था तो u को छोड़ो d by D x, अब यहाँ v को छोड़ा था तो v का अवकल गुणांक अपान। लेकिन यहाँ पर एक बात आपको याद रखनी पड़ेगी बच्चों कि भाग में तो बस इतने से में खत्म हो जाता है, लेकिन सॉरी गुना में खत्म हो जाता है थोड़े से में, लेकिन भाग में आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर बटे लेके चलना है और बटे में जो बटे में वैल्यू रहती है उसका होल स्क्वायर, यानी दूसरे फलन का होल स्क्वायर। क्लियर है बच्चों, ये बात याद रखना। अब इसके बाद एक और टॉपिक रहता है जिसको मैं बताना चाहूंगा, जिसको हम कहते हैं चैन रूल या श्रृंखला नियम। देखिए, और ये हो जाता है इक्कीसवां फार्मूला और अंतिम होना चाहिए। जैसे मैंने कहा d by D x है ना, d by D x, अगर मैंने कहा कोई मेरे पास फलन है जो इसमें हलन नहीं हो सकता, जैसे मैंने कहा ये t है, d t upon d x, अगर आप इसको हल करना चाहते हैं, या मैं इसको ऐसा dt ना बोलते हुए मैं इसको ऐसा बोलने वाला हूं, ध्यान से देखिएगा, मैं इस बात को ऐसा कह सकता हूं कि इसको बोल रहा हूं मैं dy है ना, dy is upon d x is equal to ये होगा d t upon d है ना, d t upon d y into, या आप कह सकते हैं, हम्म, हम्म, फिर गलत हो रहा है, एक सेकेंड रुकिएगा। चलिए चेन रूल क्या होगा, d y upon d x is equal to d y upon d t into d t upon d x. देखो डी टी से अगर डी टी कट गया तो d y upon d x हो जाएगा। इसको बोलते हैं श्रृंखला नियम, या मैं इंग्लिश में इसको बोलूंगा नियम चैन रूल। क्या बोलूंगा इसको? चैन रूल। ओके, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे तो पूरे फार्मूले इंपॉर्टेंट है, ये चैप्टर ही इंपॉर्टेंट है यार, है ना। ये चैप्टर इतना इंपॉर्टेंट है कि जो भी चीज देखो, जो भी चीजें होने वाली है इसके बाद जो चैप्टर नंबर पढ़ेंगे हम, जैसे हम क्या पढ़ेंगे, कठिन अवकलन पढ़ेंगे, अवकलन के अनुप्रयोग पढ़ेंगे, समाकलन पढ़ेंगे, समाकलन के अनुप्रयोग, ये चीजें आनी चाहिए। और ये चैन रूल तो बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है, चैन रूल तो आता ही रहता है, है ना, हमेशा आते रहेगा, इसलिए चैन रूल को बहुत अच्छे से यही देखना। चलिए इन पर एक एक क्वेश्चन देख ले, ये तो समझ में आ गया है, लेकिन इन पर क्वेश्चन देख ले कि योग पर, मल्टीप्लाई पर और डिवाइड पर और चैन रूल पर कैसे क्वेश्चन बनते हैं। ओके, चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर और एक एक क्वेश्चन लेने की, या यहीं पर देख ले, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर ही देख लेते हैं ना। चलो, मैंने कहा फर्स्ट क्वेश्चन, ये फर्स्ट क्वेश्चन हम ले रहे हैं यहाँ पर, ध्यान से देखिएगा आप। देखो फर्स्ट क्वेश्चन में हम कहेंगे कि मान के चलिए मेरे पास दो फंक्शन है, मैंने कहा कि f x, f x is equal to sine x plus हम कहते हैं कि two x raise to the power five. देखो यहाँ पर एक फंक्शन ये हो गया, दूसरा फंक्शन ये हो गया, तब आप इसका अवकलन कैसे करेंगे? तो देखिए हल में दोनों पक्षों का, पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर अवकलन करेंगे। अब x के सापेक्ष ही क्यों बोला, क्योंकि देखो यहाँ पर जो फंक्शन में देखो वेरिएबल है वो x है, इसीलिए। अगर t होता तो t बोलता, यहाँ पर भी t होता तो t बोलता। बात समझ में आ रही है? हाँ। तो देखो अवकलन करेंगे तो ये हो जाएगा, देखेंगे तो ये देखो f, f x है तो इसको मैं बोल सकता हूँ f dash x is equal to d by d x into ये होगा sine x plus twice x raise to the power five, this equal to sine x. अब देखो इसको लिखेंगे डी बाई डी एक्स। अब देखो फंक्शन, पहला फंक्शन दूसरा फंक्शन, तो पहले फंक्शन का अवकल गुणांक धन, अब ये टू कांस्टेंट वैल्यू है बाहर कर दो, डी बाई डी एक्स और ये x raise to the power five. जब आप इसको सॉल्व करेंगे बच्चों तो क्या होगा, अब देखो साइन एक्स का भी बताया था मैंने, साइन एक्स का कॉस एक्स होता है, तो कॉस एक्स हो जाएगा प्लस ये टू का टू रहेगा into x raise to the power five, मतलब x raise to the power n, n सामने आता है और एक घात कम हो जाती है, मतलब फाइव सामने आएगा और क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x raise to the power four. तो इसको हल करेंगे तो ये हो जाएगा कॉस एक्स प्लस पांच दूनी दस और ये x raise to the power four, ये आपका आंसर है। क्लियर है?
अगर सपोज अब यहाँ पर हम दूसरा लेके चलते हैं, अब यहाँ पर दूसरा फंक्शन लेके चलते हैं और वो फंक्शन क्या हो सकता है, ठीक है बच्चों। तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर, और नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं कि भाग वाला टॉपिक क्या हो सकता है। तो देखिए, या <clears throat> देखो सेकंड एग्जांपल, सेकंड एग्जांपल में हम बात करते हैं कि हमारे पास कोई फंक्शन है f x is equal to, मैंने कहा कि ये आप कह सकते हैं कि ये e raise to the power x upon sine x, कोई फंक्शन चुना। अब मैं कहता हूं यहां पर भी लिखेंगे हल में दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन करने पर, तो ये होगा f dash x is equal to d by d x और ये होगा आपका e raise to the power x upon sine x. Okay, अब देखिए बच्चों, अब यहां पर हम क्या करते हैं, दूसरे फलन को पहले छोड़ते हैं। ये होगा sine x d by d x e raise to the power x minus e raise to the power x d by d x sine x upon ये क्या होगा साइन स्क्वायर एक्स। ध्यान से देख लो, ये बात हम पहले देख चुके हैं। देखिए क्वेश्चन कौन सा वाला, सूत्र नंबर उन्नीस, उन्नीस को देख रहे हैं है ना, सॉरी उन्नीस नहीं बीस, बीस भाग वाला देख रहे हैं पहले, फिर गुना वाला देख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखो दूसरे फलन को छोड़े, पहले फलन का अवकल गुणांक नहीं, पहले फलन को छोड़े दूसरे फलन का अवकल गुणांक, ओके, बटे दूसरे फलन यानी जो हर वाला फलन है उसका स्क्वायर। ओके, चलिए हल करते हैं बच्चों इसको। तो this equal to sine x का साइन एक्स रहेगा और ये e raise to the power x का e raise to the power x ही है, फार्मूला देख लीजिएगा, minus e raise to the power x का e raise to the power x, जबकि साइन एक्स का जो अवकल गुणांक होता है वो कॉस एक्स होता है, अपॉन, अब देखेंगे साइन स्क्वायर एक्स, ये हो गया साइन स्क्वायर एक्स। अब दोनों में क्या कॉमन दिख रहा है, e raise to the power x, तो e raise to the power x को कॉमन कीजिए, ये हो गया आप sine x minus cos x upon sine square x, यही आपका क्या होने वाला है आंसर। क्लियर है बच्चों? लेकिन अगर यही गुना में हो जाता, तीसरा क्वेश्चन कि अगर मैं कहता कि ये अगर f x is equal to e raise to the power x into sine x होता तो क्या आंसर आता? तो फिर वही दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन करने पर फिर ये होगा f dash x is equal to d by d x, है ना। एक, ये एग्जाम्पल से इसलिए इतना सारा समझा रहा हूं मैं, जब प्रश्नावली समझाऊंगा तो इतना डीप में नहीं बताते हैं बेटा, ये ट्वेल्थ पढ़ रहे हैं आप, क्लियर है। ये होगा आपका e raise to the power x और ये sine x, okay, this equal to अब यहाँ पर किसी भी फंक्शन को छोड़ दो, चलो पहले फंक्शन को छोड़ दूं, e raise to the power x d by d x, पहले फंक्शन को छोड़ो, दूसरे फंक्शन का अवकल गुणांक धन, दूसरे फलन को छोड़ो, है ना। अब क्या करेंगे, दूसरे फलन को हम छोड़ देंगे और पहले फलन का क्या करेंगे, अवकल गुणांक ज्ञात करेंगे। This equal to e raise to the power x का e raise to the power x, sine x का क्या होगा, cos x plus sine x sine x रहेगा और e raise to the power x का e raise to the power x, दोनों में क्या common, e raise to the power x common. तो आ क्या गया हमारे पास, साइन एक्स को पहले लिख दे, sine x plus cos x या cos x plus sine x, यही आपका क्या होने वाला है, आंसर होने वाला है। चलिए अब हम पढ़ते हैं एक अच्छे टॉपिक को जिसको हम बोलते हैं श्रृंखला नियम, चैन रूल। चैन रूल के अकॉर्डिंग कैसे क्वेश्चंस बनने वाले हैं, ध्यान से देखिएगा। सपोज हमने कहा कि, या एग्जाम्पल भी ले लेता हूं, ये आपके बुक में एग्जाम्पल भी है चैन रूल के अकॉर्डिंग, है ना, आपके एक्सरसाइज से पहले एग्जाम्पल्स है, उन एग्जाम्पल्स को लेके चलते हैं। जैसे आप देखेंगे एग्जाम्पल नंबर 21, अपनी बुक का देख लीजिए। यहां पर फंक्शन दिया है f x is equal to sine x square, ठीक है, साइन एक्स स्क्वायर। अब ये भूल के भी ना समझे, मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा यहाँ पर, छोटी सी बात है, वो छोटी सी बात पहले समझ लेना, मैं बता के आ रहा हूं, प्लीज अच्छे से ध्यान से समझिएगा। इसको नोट करना हो तो नोट भी कर लीजिए क्योंकि ये बहुत ही अच्छी बात है। देखिएगा, मैं कह रहा हूं कि साइन, देखो sine square x is equal to sine x of whole square, ये इक्वल होंगे, लेकिन sine square x is equal to sine x of whole square does not equal to sine x square, ये अलग है, है ना, ये सेम है दोनों कंडीशंस। इन बातों को आप याद रखेंगे, स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर लेना हो तो। क्लियर है? चलिए हम अपने प्रश्न की ओर चले। चलो अब देखो, दोनों पक्षों का हम दोनों पक्षों का हम पक्षों का अवकलन करने पर अवकलन करेंगे किसके सापेक्ष, x के सापेक्ष, तो ये होगा f dash x is equal to is equal to क्या होगा, d by d x into sine x square. अब देखिए क्या साइन एक्स स्क्वायर का अवकलन होता था? नहीं, यहां पर हमने फॉर्मूला लिख नहीं लिखा है, हमने लिखा है कि d by d x sine x is equal to cos x, but sine x square का नहीं पड़ा था। तो अब एक्स स्क्वायर को मैं टी मानता हूं, तो मैं बोल रहा हूं यहां पर बेटा माना X square is equal to t. जब x is equal, x square is equal to क्या माना, टी माना, तब आप क्या लिखेंगे, श्रृंखला नियम लगाएंगे अब यहां पर, तो this equal to ये होगा डी बाय डी एक्स, और यहां पर क्या कह रहे हैं, ये क्या हो गया, साइन टी हो गया। क्या अब ये एक्स है, ये एक्स है और ये टी है, तो क्या अवकलन हो सकता है, नहीं। तो यहां पर आपको क्या लेना पड़ेगा, डी अपॉन, मैं कह रहा हूं देखो यहां जब टी है तो क्या कहेंगे इसको, डी टी कहोगे, और ये हो जाएगा आपका साइन टी। अब ये हो जाएगा d t upon d x, इसको बोलते हैं श्रृंखला नियम। देखो यहाँ x था, x के सापेक्ष नहीं हो सकता, चर अलग अलग हो सकते हैं क्या, नहीं, वेरिएबल अलग नहीं होना चाहिए। X है तो x, ये t है तो देखो t था तो t करा, अब मैंने dt लिखा तो ये भी dt लिखो। देखो अगर dt से dt cut गया तो dx, d upon dx हो जाएगा, ठीक है, is equal to, अब t के सापेक्ष हो जाएगा। देखो फार्मूला क्या था, d upon d x sine x is equal to cos x होता है। तो मैं कहता हूं अगर यहाँ t है भैया, यहाँ t है तो यहाँ t होगा, ठीक है। तो मैंने कहा कि हो जाएगा cos t, क्या हो जाएगा cos t into, अब ये होगा d upon D x, और ये क्या होगा, t की वैल्यू रख दूं, t की वैल्यू क्या थी, एक्स स्क्वायर, ठीक। अब देखो cos t, तो cos t का cos t ही होगा, लेकिन मैं बोला cos t की वैल्यू रख दूं भैया, t की वैल्यू एक्स स्क्वायर थी तो एक्स स्क्वायर, और ये एक्स स्क्वायर का x के सापेक्ष अवकलन हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर का कितना होगा, टू एक्स होगा। तो क्या आप इसको ऐसा लिख सकते हैं, two x cos x square, और यही क्या होगा बेटा, इसका राइट आंसर होगा। क्लियर है, क्लियर है, बात समझ में आई, बात समझ में आ गई यहां तक। चलिए एक और बढ़िया सा क्वेश्चन लेकर के चल रहा हूं मैं, आपके सामने आ रहा हूं। वो क्वेश्चन है एग्जाम्पल नंबर 22। एग्जाम्पल नंबर 22 देखेंगे तो वो है आपके सामने f x is equal to ten two x plus three this equal to, अब देखिए इसको बोल सकता हूं एफ डैश एक्स। अब ये नहीं बोल रहा हूं कि यहां पर अवकलन करने पर, अब आप समझ गए दोनों पक्षों का एक्स के सापेक्ष अवकलन होगा। मैंने कहा ये डी बाय डी एक्स हो गया और ये होगा ten two x plus three. अब देखो क्या ten two x plus three का अवकलन हो सकता है, नहीं हो सकता। तो अब यहां पर मान लो भैया, मानना क्या जा रहा है मानने में कि two x plus three is equal to t. Okay sir मान सकते हैं यार, कोई दिक्कत नहीं है, चलो ठीक। तो होगा डी अपॉन डी एक्स और ये होगा टेन टी। अब देखो अलग अलग चर आ गए, अवकलन हो सकता है नहीं, चलो हटाओ इसको। तो डी अपॉन डी टी, चलो चर को ही बदल दो, ये होगा टेन टी। जब यहाँ टी लिखा एक्स आना चाहिए था, मतलब ये d t upon d x कर सकता हूं, this equal to. अब टेन टी का अवकल गुणांक जैसे d upon d x tan x का होता था सेक स्क्वायर एक्स, अरे हाँ या ना, देख लो यार एक सेकेंड, अरे क्या हो रहा है, देख लो यार, ये होता था, कहाँ गया ये, तो कितना हो रहा है टेन एक्स का सेक स्क्वायर एक्स होता है। तो ध्यान से देखिएगा, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर कि इसको लिखेंगे हम सेक स्क्वायर टी। अब ये हो जाएगा d upon D x और ये टी, टी की value two x plus three, ये हो जाएगा टू एक्स प्लस थ्री हो जाएगा। अब ध्यान से देखिएगा, मैं इस बात को यहाँ पर बनाने वाला हूं, ठीक। तो देखो is equal to यानी f dash x is equal to ये होगा सेक, अब देखो ये हो जाएगा सेक स्क्वायर और टी की वैल्यू रख दूं यहाँ पर, टी की वैल्यू, टी की वैल्यू क्या थी तो टू एक्स प्लस थ्री थी इनटू, अब देखो ये देखो एक फलन ये हो गया, दूसरा फलन ये हो गया, हाँ या ना, दो फलन हुए कि नहीं बताओ। तो पहले फलन का अवकल गुणांक मतलब टू एक्स का, तो भैया टू तो सामने रह जाएगा और एक्स का कितना होगा वन होगा। बात समझ में आती है वन कैसे होता है, तो भैया मैंने फार्मूला पढ़ाया हूं कि d by d x, x raise to the power n it is equal to n x raise to the power n minus one. मैंने कहा कि एक्स पर वन की पावर है मतलब वन सामने आएगा और एक्स पर वन माइनस वन की power is equal to one into x पर जीरो की पावर, और एक्स पर जीरो की power is equal to one होता है, तो one into one is equal to one. So इसको लिखेंगे टू, है ना, और एक्स की वैल्यू वन हो गई, एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी वन, और ये प्लस, प्लस क्या होगा, प्लस ये थ्री की वैल्यू कांस्टेंट है, अचर है, मतलब सॉरी हाँ अचर है मतलब कितना होगा जीरो। अब मल्टीप्लाई कीजिए तो हो जाएगा सेक स्क्वायर और ये हो जाएगा टू एक्स प्लस थ्री, इसका मल्टीप्लाई टू में करें तो इंटू टू, तो टू को सामने राइट कर दे, जीरो में करने की जरूरत ही नहीं है, बात ही खत्म हो गया। तो इसका जो आंसर आएगा two sec square two x plus three होगा। क्लियर है? चले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले। नेक्स्ट क्वेश्चन और इसका अंतिम क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन है बेटा एग्जाम्पल नंबर, एग्जाम्पल नंबर आप देखेंगे तो 23 कहता है x के सापेक्ष साइन, x के सापेक्ष साइन कॉस एक्स स्क्वायर, एक सेकेंड देख लेते हैं, यही क्वेश्चन है, ठीक है। साइन कॉस एक्स स्क्वायर का अवकलन कीजिए, है ना। अब कैसे करेंगे इसको हल, तो ध्यान से देखिएगा। मैं सबसे पहले कहता जो फंक्शन दिया है तो मैं मान लू, माना वह फंक्शन एफ एक्स होगा या वाई होगा, तो मैं इसको एफ एक्स मान के चलूं, वह फंक्शन एफ एक्स है, तो f x is equal to sine, उसके बाद दिया है कॉस, उसके बाद क्या दिया है कॉस, और उसके बाद दिया है हमारे पास एक्स स्क्वायर, ठीक, ओके कोई बात नहीं, बना लेंगे यार। दोनों पक्षों का एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर ये एफ डैश एक्स होगा is equal to d by d x, ये होगा आपका साइन कॉस एक्स यानी कॉस और ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है, this equal to. अब एक बात समझो यार, क्या इसका अवकलन हो सकता है? नहीं, तो मानो यहां पर, माना, क्या मानेंगे इसको, टोटल पूरे को t मान लूं, क्योंकि देखो साइन t हो जाएगा फिर अवकलन हो जाएगा साइन t का, तो क्या होगा कॉस एक्स स्क्वायर बराबर t। Okay जी, ओके जी, इतनी बात समझ में आई जी, ठीक है, चलते हैं आगे। अब मैं कहता हूं तो f dash x is equal to d by d x और ये होगा साइन t, ठीक, this equal to d by d t sine t and d t upon d x write करेंगे। ओके, साइन t का अवकल गुणांक कॉस टी होता है, साइन t का अवकल गुणांक कितना होता है, कॉस टी। ओके, अब देखो ये d upon D T तो हुआ, d upon D x हुआ, ये d upon D x हुआ, और ये t की वैल्यू हम रखते हैं यहाँ पर, ये हो जाएगा कॉस एक्स स्क्वायर। क्या कॉस एक्स स्क्वायर का फिर से अवकलन हो सकता है? नहीं, तो पुनः चैन रूल लेंगे, पुनः चैन रूल, दो बार श्रृंखला नियम लग रहा है यहाँ पर। तो माना एक्स स्क्वायर बराबर u मान लो, पहले t माना था तो u मान लो, कोई दिक्कत है नहीं है, चलो ठीक, is equal to ये होगा कॉस t, ये होगा d upon, अब ये हो जाएगा dx और ये हो जाएगा कॉस u। क्या अब हल हो सकता है? नहीं, तो cos t d upon d u बोल दूं, श्रृंखला नियम लगा दूं, और ये होगा cos u d u upon d x। देखो डी यू से डी you cut जाएगा तो d upon D x आ जाएगा, this equal to cos t, cos u का कितना होगा, माइनस साइन you होगा, ठीक है जी। अब ये होगा d upon D x और u की जो वैल्यू है वो होती है एक्स स्क्वायर। देखो एक्स स्क्वायर u की वैल्यू रख दिया। अब ध्यान से देखिएगा कि अब मैं अगर आगे बात करूं तो कितना होगा, देखिए इसके बाद आप आगे बढ़ते हैं तो मैं क्या बात कहूंगा कि ये होगा कॉस टी, है ना, और ये होगा माइनस साइन you. अब देखो d by d x x square, x square का कितना होगा, टू एक्स होगा, ठीक है। तो हल कीजिए, माइनस को सामने ला लूं, ठीक है, टू एक्स को भी सामने ला लेता हूं, ठीक है। अब देखो यार यहां पर सबसे पहले t की वैल्यू रख दे तो ये हो जाएगा कॉस, और t की वैल्यू क्या थी तो देखेंगे ध्यान से, है ना। अब देखो ध्यान से, तो t की वैल्यू थी कॉस एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा कॉस एक्स स्क्वायर, और देखो फिर ये साइन you बच गया, तो ये साइन और u की वैल्यू रखोगे तो u की वैल्यू क्या थी, एक्स स्क्वायर थी, तो u की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स स्क्वायर। यही आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। क्लियर है, यही आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर होगा। कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं, बहुत इजी क्वेश्चन है। तो इसी प्रकार से आपको इसके एक्सरसाइज के क्वेश्चन देखने मिलेंगे, बहुत सरल होने वाले हैं। जुड़े रहे मेरे चैनल के साथ, आपको सब कुछ सरल मिलेगा यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ठीक है बच्चों, मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, है ना, और इससे अच्छे और सरल एग्जाम्पल लेकर के। Thank you.